Hello students, Seema Bakshi के इस क्लास में आपका स्वागत है। और Nirala Bhai, यह जो पाठ है, यह जो व्यक्ति चित्र है, वो Mahadevi Verma ने बड़ी खूबसूरती से हमारे सामने पेश किया है और उसी को हम आगे बढ़ाते हैं। कल का जो हमारा अंतिम परिच्छेद था उसमें दिया हुआ था कि निराला जी अपने शरीर जीवन पन्ना क्रमांक आठ आठ पर था और इसमें निराला जी अपने शरीर जीवन और साहित्य सभी में असाधारण है। शरीर भी, हाँ, जीवन में असाधारण है ये हमने देख लिया, साहित्य में असाधारण है ये भी देख लिया, लेकिन अब शारीरिक वर्णन जो किया है महादेवी जी ने, वो कहती है कि उनके विरोधी तत्वों की भी सामंजस्यपूर्ण संधि है। विरोधी तत्व मतलब सच झूठ, ये विरोधी तत्व होते हैं, धर्म अधर्म, न्याय अन्याय। तो लोगों को जो ऐसा दिखाई देता है वो भी उस उनमें कैसे है, तो सामंजस्यपूर्ण है, सात्विकता जिसमें है। उनका विशाल डिलडोल देखने वाले, विशाल बड़ा, डिलडोल कद, पर्सनैलिटी जिसे बोल सकते हैं हम इंग्लिश में, कद देखने वाले के हृदय में जो आतंक उत्पन्न कर देता है, इतना अच्छा विशाल कद था उनका, शरीर रचना जो थी वो बहुत अच्छी विशाल ऐसी थी, और वो विशाल रचना देखकर वो गुंडागर्दी वाले पहलवान वगैरह जो होते हैं वैसा उनका शरीर था, लेकिन मुख में क्या थी, सरल आत्मीयता। लेकिन वो मुख की सरल आत्मीयता देखने के पहले अगर कोई कद देख ले तो वो उनसे दूर चला जाता था। समझ गए ना आप? तो अभी आगे महादेवी जी क्या कहती है वो देखते हैं। कितना सुंदर, अभी थोड़ा सा फिर से जैसे पहला थोड़ा कठिन था वैसा ये भी कठिन है। अभी आगे का जो भी हिस्सा है व्यक्ति चित्र का, वह देखिए। महादेवी जी कहती है सत्य का मार्ग सरल है, सबको पता है सत्य का मार्ग सरल है, क्योंकि अगर हम एक झूठ बोलते हैं तो वो झूठ के लिए हमें कितना झूठ सोचना पड़ता है, कितने चक्कर काटने पड़ते हैं रास्ते से। लेकिन एक बार अगर हमने सच बोल दिया तो रास्ता कितना आसान हो जाता है, सरल हो जाता है। तो तो तर्क और संदेह की चक्करदार राह, पहले तो ये समझ लीजिए आप कि सरल राह क्या है और चक्करदार राह क्या है।
है ना? मेरे घर से सीधा सीधा जाते ही होली क्रॉस कॉन्वेंट स्कूल जाती आती है। नहीं, लेकिन मेरी इच्छा है कि मैं पहले रेलवे स्टेशन जाऊंगा, रेलवे स्टेशन से फिर टॉवर जाऊंगा, फिर टॉवर से चौधरी हाई स्कूल जाऊंगा, नेकलेस रोड जाऊंगा और फिर होली क्रॉस। ये चक्करदार हो गया ना। सीधी राह है कि मेरे घर से सीधे निकले, कहीं पे भी नहीं मुड़े तो मेरी स्कूल आती है। लेकिन तर्क और संदेह, तर्क लॉजिक, अंदाज़ा जो लगाते हैं हम वह, और संदेह, संदेह यानी शंका उपस्थित करना, डाउट, चक्करदार राह से उस तक पहुंचा नहीं जा सकता। आप तर्क लगाएंगे, आप किसी पे शंक डाउट लेंगे, सं, ये जो है संदेह लेंगे, तो क्या होगा? तो फिर वो राह जो है वो चक्करदार हो जाती है। इसी से जीवन के सत्य दृष्टाओं को हम बालकों जैसा सरल विश्वासी पाते हैं। सत्य दृष्टा, हमेशा सच की राह पर चलने वाला, उसे बोलते हैं सत्य दृष्टा। तो हम बालकों जैसा, वह सारे के सारे लोग जो सच की राह पर चलते हैं, बालक पे जितना विश्वास रख सकते उस उतना विश्वास रखते हैं। वो आपको पता है कि एक बालक बोलता है कि मेरे पापा बोल रहे हैं कि वो घर पे नहीं है, कितना सच्चा है ना। तो उस पे जितना विश्वास रख सकते हैं उतना ही हम सत्य दृष्टाओं, जो सच की राह पर चलने वाला है, उस पे रख सकते हैं। निराला जी भी इसी परिवार के सदस्य हैं। कौन से? सच की राह पर चलने वाले। किसी अन्याय के प्रतिकार के लिए उनका हाथ लेखनी से पहले उठ सकता है। किसी को एक थप्पड़ लगा सकते हैं अन्याय को जवाब देने के लिए, अथवा या फिर लेखनी हाथ से अधिक कठोर प्रहार कर सकती है, या फिर उल्टा भी हो सकता है कि वो लिखेंगे तो इतना कठोर लिखेंगे कि सब देखते रह जाएंगे। लेकिन ये सब किस लिए? अन्याय के लिए। पर उनकी आंखों की स्वच्छता किसी मलिन द्वेष की तरंगायित नहीं होती है। ये सिर्फ अन्याय के लिए है। उनके मन में किसी के प्रति हेट नहीं है, द्वेष नहीं है, ये समझ लीजिए। द्वेष हमेशा मलिन होता है, डर्टी होता है, गंदा होता है। मलिनता है मतलब गंदगी है। तो उनकी आंखों में वो नहीं झलकता है, उसकी तरंगायित थोड़ी सी लहर भी नहीं है। मन साफ है, सच की राह पर चलने वाले हैं। सिर्फ कड़वाहट है तो अन्याय के लिए, प्रतिकार करने की ताकत है तो अन्याय के लिए। होठों की खींची हुई सी रेखाओं में निश्चय की छाप है, निश्चय की छाप है। कभी होठ खुलते नहीं हैं, ना हंसने के लिए ना बात करने के लिए ज़्यादा। एक लकीर खींची हुई है मानो। अभी इमोजीज आते हैं, जब कुछ बोलना नहीं है तो एक लकीर खींची जाती है। वैसे ही है निराला जी, पर उनमें क्रूरता की भंगिमा, भंगिमा यानी कुरूपता, अगलीनेस, अगलीनेस क्रूरता नहीं है, या घृणा, किसी के प्रति हेट्रेड, किसी का द्वेष, घृणा करना।
हमें कोई बहुत अच्छा नहीं लगता है, मुझे ये अच्छा ही नहीं लगता है व्यक्ति, ऐसी भावना नहीं है उनके मन में। घृणा नहीं, उसकी सिकुड़न नहीं मिल सकती। सिकुड़न मतलब इतनी सी रेशा, इतनी सी रेखा भी नहीं मिल सकती है उन, उनकी, लेकिन निश्चय जरूर है, जो ठान लेते हैं वह करते हैं। क्रूरता और कायरता में वैसा ही संबंध है वावा, जैसा वृक्ष की जड़ में अव्यक्त रस और उसके फल के व्यक्त स्वाद में। क्या लिखती है बेटा महादेवी जी। क्रूरता और कायरता, क्रूरता आप समझते हो, किसी के पेट में छुरी भौंसना, वो क्या हो गया, क्रूरता हो गई। किसी को बिना वजह थप्पड़ मारना क्रूरता हो गई। तो ये क्रूरता और कायरता, कायरता यानी डरना, बेवजह डरना। जनरली कायर लोग जो है वो कौन होते थे, जो कि बैटल फील्ड रणांगण में लड़ने के लिए जाते थे, लेकिन बिना लड़के वापिस आते थे, वो कायर है। इंग्लिश में जिसे हम कॉवर्ड बोलते हैं, वह है। क्रूरता और कायरता में ठीक वैसा ही संबंध है जैसा, कैसे, वृक्ष की जड़ में अव्यक्त रस और उसके फल के व्यक्त स्वाद में। अभी आपको पूछा कि ये वृक्ष की जड़ मूलियाँ जो होती है उसका स्वाद कैसा है, नहीं बता सकते, वो अव्यक्त है, वो हमने कभी चखा नहीं है, उसका स्वाद हमने लिया नहीं है, लेकिन उसको आए हुआ फल जो है वो व्यक्त है, वो हमें समझ में आता है, ये मीठा है, ये कड़वा है, ये फीका है, ये तीखा है। करेला कड़वा है, आम बहुत मधुर है, लेकिन आम की मूलियाँ कैसे लगती है, जड़ कैसे होती है, वो नहीं हम बता सकते। और क्रूरता और कायरता में वैसा ही संबंध है जैसा वृक्ष की जड़ में अव्यक्त रस और उसके फल के व्यक्त स्वाद में। क्रूरता जो है वो दिखाई नहीं देती, कायरता दिखाई देती है। क्रूरता जो है वो समझ में नहीं आती, कायरता जो है वो समझ में आती है। निराला किसी से भयभीत नहीं है, अतः किसी के प्रति क्रूर होना उनके लिए संभव नहीं है। वो ना किसी से डरते हैं, लेकिन किसी के प्रति क्रूर भी नहीं हो सकते। उनके तीखे व्यंग की विद्युत रेखा, वो कभी-कभी किसी पे बहुत तीखा प्रहार करते हैं व्यंग के द्वारा, अपने लिखावट के द्वारा, लेकिन जैसे कि बादल जब छाते हैं तब बिजली चमकती है, विद्युत, विद्युत रेखा, वो विद्युत रेखा, वो बिजली की जो रेखा दिखाई देती है उसके पीछे क्या है, जल है ना। बिजली चमकती है उसके बाद बारिश आती है, जल से भरा बादल रहता है। तो वैसे ही निराला जी है, प्रहार करते हैं लेकिन भलाई के लिए।
बिजली जो है वो चमकती है, विद्युत रेखा जो है वो दिखाई देती है, लेकिन उसके पीछे बादल है जो कि पृथ्वी का भला करता है, जो कि धरती का भला करता है। निराला जी विचार से क्रांतदर्शी और आचरण से क्रांतिकारी है। विचार से क्रांतदर्शी, रिवॉल्यूशन दिखाने वाले, क्रांति दिखाने वाले, और आचरण से भी क्रांतिकारी है। सिर्फ बोलना, लिखना, बोलना और करना समान है, दोनों में समानता है। सिर्फ दूसरों के लिए लिख रहे हैं, दूसरों के लिए बोल रहे हैं, ऐसा नहीं है। वे उस झंझा के समान है, तूफान। झंझा मतलब तूफान, कितना सुंदर है। वो उस झंझा के समान है जो हल्की वस्तुओं के साथ भारी वस्तुओं को भी उड़ा ले जाती है। छोटी छोटी बुरी बातें जो है उस पे तो उसका जो भी उसमें की जो गलत बात है वो तो दिखा ही रहे हैं, लेकिन बड़ी भी दिखा रहे हैं। और उस मंद समीर जैसी नहीं, समीर यानी वायु, जो सुगंध न मिले तो दुर्गंध का भारी ढोता फिरता है। ठीक है, वायु जो है वो इधर उधर सुगंध लेके जाता है, लेकिन सुगंध ना मिले तो दुर्गंध भी तो वायु ही लेके आता है। वो ऐसे नहीं रहते हैं कि मैं सुगंध भी जो है वो बहा के लेके जाऊंगा और दुर्गंध भी नहीं। वो तूफान की तरह है कि जो छोटे बड़े जो भी गलत बातें हैं उनको नष्ट करना, उन पे व्यंग कसना, जिसे वे उपयोगी नहीं मानते उसके प्रति उनका किंचित मात्र भी मोह नहीं, चाहे तोड़ने योग्य वस्तुओं के साथ रक्षा के योग्य वस्तुएं भी नष्ट हो जाए। समझ गए? मतलब कि एक आधी वस्तु है जो चीज़ हमें बहुत उपयोगी है, जो हमारी रक्षा कर रही है लेकिन उपयोग की नहीं है, रक्षा कर रही है लेकिन उपयोग की नहीं है, ऐसे वस्तुओं को भी क्या करते हैं, वो नष्ट कर देते हैं। यहाँ पे वस्तुओं का मतलब वस्तुएं नहीं है, उनको मोह नहीं है। जैसे कि घर में हम जब सामान जो है वो कभी-कभी ऐसा होता है कि सोचते हैं कि चलो आज घर की सफाई करते हैं। घर की सफाई करते वक्त बहुत सारी यूजलेस बातें जो कि बिल्कुल उपयोग की नहीं है ऐसी मिल जाती है, लेकिन जब ऐसी बातें, ऐसी वस्तुएं मिलती है तो ऐसे लगता है नहीं नहीं कभी भी काम में आ सकती है, चलो रख दो, ऊपर रखते हैं, पलंग में रखते हैं, तो उनको उस चीज़ का मोह नहीं है। उनका विरोध द्वेषमूलक नहीं है, नहीं पर चोट कठिन होती है। उनका विरोध, वो जो प्रथा, जो परंपरा, जो समाज में गलत बातें हो रही है वो बातों के विरुद्ध आवाज़ उठाते हैं, उसमें कोई द्वेष नहीं है।
चोट कठिन होती है, लेकिन जब भी वो अपनी लेखनी से प्रहार करते हैं, लिखते हैं, तो जिसको उसकी चोट लगनी, जैसे दहेज है, करप्शन है, भ्रष्टाचार है, तो ये सारी बातों पे ऐसा व्यंग कसते हैं कि जिसको बराबर चोट लगनी चाहिए उसको लगती है। इसके अतिरिक्त उनके संकल्प और कार्य के बीच में ऐसी प्रत्यक्ष कड़ियाँ नहीं रहती है जो संकल्प के औचित्य और कर्म के सौंदर्य की व्याख्या कर सके। इसके अलावा, अतिरिक्त यानी अलावा, संकल्प, निश्चय करना, निश्चय करना, रिजोल्यूशन जिसे बोलते हैं, और कार्य। देखिए, मैंने संकल्प किया कि आज से मैं एक्सरसाइज करूँगा, है ना, ये हो गया संकल्प, ठीक है, आज से तीस दिन तक मैं एक्सरसाइज करूँगा, ये हो गया संकल्प, और वो एक्सरसाइज करना ये हो गया कार्य। संकल्प और कार्य के बीच में फिर कोई कड़ियाँ नहीं रहती है, मतलब संकल्प जो किया है वो कार्य करते करते पूरा ही हो जाता है। समझ लीजिए, जो संकल्प के औचित्य और कर्म के सौंदर्य की व्याख्या कर सकते। संकल्प का औचित्य, औचित्य ने अवसर, उचितता, उचितता भी बोल सकते हैं, प्रॉपरनेस जो है वो संकल्प के औचित्य और कर्म के सौंदर्य की व्याख्या कर सके। बीच में ऐसी कोई कड़ियाँ नहीं है कि जो उनको बता सके कि संकल्प क्या है और कर्म क्या है और उसकी सुंदरता क्या है, क्योंकि उन्होंने संकल्प को कर्म में बदल दिया है। कोई उन्हें अभी ये उपदेश नहीं कर सकता है, थोड़ा सा भारी है बेटा, लेकिन दो दो बार पढ़ना पड़ेगा आपको, दो दो बार सुनना पड़ेगा मैंने बताया हुआ। उन्हें समझने के लिए जिस मात्रा में बौद्धिकता चाहिए, इंटेलिजेंस, ये सब समझने के लिए जो कुछ बुद्धि होना, वो बुद्धि बौद्धिकता चाहिए, उसी मात्रा में हृदय की संवेदनशीलता अपेक्षित है। अब Mahadevi Verma के ये जो शब्द है, ये भी समझने के लिए हमें बौद्धिकता होना, लेकिन उसी मात्रा में हमारा सेंसिटिव होना भी जरूरी है, भावनाएं जो है वो भी जरूरी है, ऐसा लेखिका यहाँ पे कहती है। जिस व्यक्ति में ये बौद्धिकता भी है और संवेदनशीलता भी है, बुद्धि भी है और भावनाएं भी है, ऐसा संतुलन सुलभ न होने के कारण, बैलेंस, ये संतुलन जो है, अगर तुला है और तुला के दो बाजू में हम जो कुछ रखते हैं, मतलब बुद्धि और संवेदनशीलता, वो अगर सही मात्रा में उनको समझने वाले के पास नहीं है तो ऐसे लोग बहुत कम हैं। मतलब उनको समझने वाले लोग जो है वो बहुत विरलता से मिलते हैं, विरले मिलते हैं, विरले यानी कम मिलते हैं, ऐसा कवि का कहना, लेखक का कहना है। ऐसे दो व्यक्ति सब जगह मिल सकते हैं जिनमें एक उनकी नम्र उदारता की प्रशंसा करते नहीं थकता और दूसरा उनके उद्धत व्यवहार की निंदा करते नहीं हारता।
ये तो सबके बारे में होता है। किसी को वो बहुत नम्र लगते हैं, किसी को बहुत उद्धत, उद्धत यानी एरोगेंट, जो उद्धतता से व्यवहार करते हैं ऐसा लगता है। हर एक व्यक्ति के बारे में दो मत रहते हैं। दो मत में कोई किसी की निंदा करता है तो कोई बहुत प्रशंसा करता है। उसी प्रकार इनके बारे में भी कोई उनके नम्र उदारता की प्रशंसा करता था तो कोई उनके उद्धत व्यवहार की निंदा। लेकिन उनको समझने के लिए Mahadevi Verma जी जो है वो कहती है कि जो अपनी चोट के पार नहीं देख पाते वे उनके निकट पहुंच ही नहीं सकते। जो अपनी चोट के पार नहीं देख पाते हैं, अब चोट के मतलब जख्म और चोट का मतलब शिखर, ऐसा भी होता है, तो दोनों के पार, शिखर के उस पार भी नहीं देख पाते हैं या फिर अपने चोट के अंदर नहीं देख पाते, वे निकट पहुंच ही नहीं सकते हैं, जो आत्मपरीक्षण नहीं कर सकते। उनके विद्रोह की असफलता प्रमाणित करने के लिए वो जो विद्रोह विद्रोही कविताएं लिखते थे उनकी असफलता प्रमाणित करने के लिए कि वो उसमें असफल रहे, वो फेल रहे, यह सिद्ध करने के लिए उनके चरित्र की उजली रेखाओं पर, उजली, उनका चरित्र इतना उजला है, वो उजले रेखाओं पर काली तुली फेर कर प्रतिशोध लेते रहते हैं। तो उसमें काली तुली तो कोई भी कालीमा जो है, काली तुली यानी कालीमा, काले कलर का कुछ लगा देना, काले रंग का कुछ लगा देना, उसको बोलते हैं काली तुली फेरना। काली तुली फेरना मतलब इसमें क्या गंदगी है ये लोगों को बताना, वो तो प्रतिशोध लेने वाले हैं, बदला लेने वाले हैं। निराला जी के संबंध में फैली हुई भ्रांत किंवदंतियाँ, भ्रांत किंवदंतियाँ, किंवदंतियाँ यानी कहीं सुनी कहानियाँ, कहीं सुने कि ये वो ठीक नहीं है, वो आदमी विम्जिकल है, वो थोड़ा सा विक्षिप्त है, ऐसी भ्रांत, भ्रांत मतलब मिसकंसेप्शनल, गलत किंवदंतियाँ, कहीं सुनी कहानियाँ, इसी निम्न वृत्ति से संबंध रखती है। निम्न नीच दर्जे की, नीची वृत्ति, स्वभाव, जो नीच स्वभाव के हैं वो हमेशा ये प्रूव करने में बिजी रहते थे कि निराला जी फेल्यूर है, निराला जी असफल है, ये देखने के लिए। और उनकी हमेशा उदारता ही नहीं दिखती थी लोगों को, किसी किसी को उद्धतता भी दिखती थी। मनुष्य जाति के नासमझी का इतिहास क्रूर और लंबा है। मनुष्य जाति का नासमझी, हम भी कभी-कभी किसी को समझने के लिए गलत होते हैं और ऐसे कई सारे इतिहास में उदाहरण मिलेंगे कि ना समझी के हम किसी कोई महात्मा गांधी को नहीं समझ सके, कोई जवाहरलाल नेहरू को नहीं समझ सके, कोई सरोजिनी नायडू को नहीं समझ सके, और इसका इवन यीशु ख्रिस्त को कोई समझ नहीं सके, और इसलिए कितनी क्रूरता की, ये तो लंबा इतिहास है। प्रायः हमेशा सभी युगों में मनुष्य ने अपने में श्रेष्ठता पर समझ में आने वाली व्यक्ति को छांट कर, कभी उसे विष देकर, कभी सूली पर चढ़ाकर और कभी गोली का लक्ष्य बनाकर अपनी बर्बर मूर्खता मूर्खता के इतिहास में नए पृष्ठ जोड़े हैं। अब देखो, प्रायः सभी युगों में, शायद से सभी सभी युगों में, त्रेता युग हो, सत्य युग हो, राम का युग हो, कृष्ण का युग हो, अपनी श्रेष्ठता पर समझ में आने वाले व्यक्ति को छांट कर, अपने में श्रेष्ठता पर समझ में आने वाले व्यक्ति को छांट कर, जो मुझे अच्छा बोलता है वो मेरा है ना। कौरवों ने कर्णों कर्ण को क्यों अच्छा समझा था? क्योंकि कर्ण समझ ही नहीं पाया कि मैं बुराई को भी भलाई कह रहा हूँ। ऐसे व्यक्ति को उन्होंने छांट लिया। और कभी-कभी लेकिन ऐसा भी हुआ, कभी उसे विष देकर, जैसे मीरा जी थी, मीरा जी को तो उनके पति ने ही विष दिया था, कभी सूली पर चढ़ाकर यीशु ख्रिस्त को सूली पर चढ़ाया गया, और कभी गोली का लक्ष्य बनाकर लाला लजपत राय जैसे लोगों को ब्रिटिश लोगों का लक्ष्य बनाया गया, उन पर गोलियां चली। अपनी बर्बर मूर्खता के इतिहास में नए पृष्ठ जोड़े हैं। और ऐसे मानव जो है कि जो अपने में श्रेष्ठता पर समझ में आने वाले व्यक्ति, कि जो उनको लगता है कि ये मेरे से श्रेष्ठ हो रहा है, इसमें कोई श्रेष्ठता है। दुर्योधन ने भी मूर्खता की थी जब कृष्ण, भगवान कृष्ण समझौते का प्रस्ताव लेकर आए थे तो उन्होंने उनको बंदी बना लिया था। और अब बर्बर मूर्खता, गंदी मूर्खता, उसमें इतिहास में ऐसे कई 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 सारे उदाहरण मिलेंगे बेटा। प्रकृति और चेतना न जाने कितने निष्फल प्रयोगों के उपरांत ऐसे मनुष्य का सृजन कर पाती है जो अपने सृष्टाओं से श्रेष्ठ हो पर उसके सजातीय ऐसे अद्भुत सृजन को नष्ट करने के लिए इससे बड़ा कारण खोजने के भी आवश्यकता नहीं समझते कि वह उनकी समझ के परे है अथवा उसका सत्य इनकी भ्रांतियों से मेल नहीं खाता। प्रकृति और चेतना, प्रकृति सबको पता है, है ना, जो हमें कि सब कुछ दे रही है, पेड़ दे रही है, पत्ते दे रही है, फल दे रही है, अनाज दे रही है। और चेतना, चेतना मतलब हम में जो है, हम जीवित है, लाइव निरेस चेतना, हम हमें जो चैतन्य है, हमें जो चेतना है, न जाने कितने निष्फल प्रयोगों के उपरांत, कितने सारे एक्सपेरिमेंट हुए जो कि फेल हुए, निष्फल हुए, ऐसे मनुष्य का सृजन, सृजन यानी निर्माण, ऐसे मनुष्य का निर्माण कर पाती है जो अपने सृष्टाओं से श्रेष्ठ हो हो पर कि जो अपने आप में श्रेष्ठ हो पर उसके सजातीय, लेकिन उसके जैसे श्रेष्ठ, उसके जैसे सज्जन, वो हो गए सजातीय। दुर्जन का सजातीय दुर्जन है ना, और सज्जन का सजातीय सज्जन। ऐसे अद्भुत सृजन को नष्ट करने के लिए इससे बड़ा कारण सज्जन ही सज्जन को न, मतलब कि एक दूसरे को कि इसमें श्रेष्ठता है, ये मानना भी कितना मुश्किल है। तो सृजन को वो नष्ट करना ही चाहता है श्रेष्ठ लोगों को हमेशा। श्रेष्ठ लोग किसी को सहन नहीं होते, इससे बड़ा कारण खोजने की भी आवश्यकता नहीं समझते हैं, बस नष्ट करना। लेकिन किस लिए उसका कारण नहीं खोजते हैं। वह उनकी समझ के परे है अथवा उनका सत्य, उसका सत्य इनकी भ्रांतियों से मेल नहीं खाता है। भ्रांतियाँ मतलब कि जो हमने अपने मन में ठान ली है, है ना, सच बोलना ये ठीक है, लेकिन मेरे लिए झूठ बोलना ये भ्रांति है। भ्रांति है मतलब मेरे में लिए मैंने अपनाया हुआ है, मिसकंसेप्शन जो है वो। तो इसलिए कि उनकी श्रेष्ठता के डेफिनेशन में वो नहीं बैठते हैं। निराला जी अपने युग की विशिष्ट प्रतिभा है। प्रतिभा यानी जीनियस, बुद्धिमान है निराला जी अपने युग के लिए। अतः उन्हें अपने युग का अभिशाप झेलना पड़े तो आश्चर्य नहीं है। लोग उनको गंदा बोले, उनको क्रिटिसाइज करे तो वो कोई आश्चर्य नहीं है, वो सबको ही करना पड़ता है। उनके जीवन के चारों ओर परिवार का लोहसार घेरा नहीं है। लोहसार यानी लवण, नमक। उनके जीवन के चारों ओर परिवार का वह लोहासार घेरा नहीं है। क्या कौन सा नमक, कौन सा लवण नहीं है जो व्यक्तिगत विशेषताओं पर चोट भी करता है और बाहर की चोटों के लिए ढाल भी बनता है। व्यक्तिगत विशेषता है, उनके जो स्पेशलिटी है, है ना, उस पर चोट करता है। अगर जख्म है तो जख्म की उनके पत्नी से क्या ताल्लुकात है, उनके भाई से क्या ताल्लुकात है, इस पर क्या हो सक, जले पर नमक छिड़कना जिसे हम बोलते हैं, उससे चोट बढ़ती है। लेकिन बाहर की चोट जब रहती है तब उस पर अगर नमक लगाया जाए, हल्दी लगाई जाए तो वो चोट ढाल बन जाती है। उनके निकट माता, बहन, भाई आदि के कोंपल उनके लिए पत्नी वियोग के पतझड़ बन गए हैं। कोंपल, कोपल यानी नई पत्तियाँ, पेड़ को जो नई पत्तियाँ आती है वो उनके निकट जो थे माता, बहन, भाई आदि के कोंपल उनके लिए पत्नी वियोग के पतझड़ बन गए हैं। शायद से उनका कोई व्यक्तिगत जीवन ऐसा रहा है कि इन सब के वजह से उनको पत्नी का वियोग हुआ, नहीं रही उनकी पत्नी। आर्थिक कारणों ने उन्होंने आर्थिक कारणों ने उन्हें अपनी मातृहीन संतान, अब पत्नी नहीं रही मतलब उनकी जो संतान थी, उनके जो बच्चे थे वो तो मातृहीन हो गए, के प्रति कर्तव्य निर्वाह की सुविधा भी नहीं दी। तो अब उनके प्रति, अपने संतान के प्रति उनका जो कर्तव्य था निर्वाह, निर्वाह यानी घर में क्या है क्या नहीं, संसार जो है वो देखना, परिवार देखना, उसकी सुविधा निराला जी ने संतान को नहीं दी। पुत्री के अंतिम क्षणों में कितनी दुखदाई बात है कि उनकी पुत्री भी नहीं रही, इससे पता चलता है कि अंतिम क्षणों में वे निरुपाय दर्शक रहे, उन हेल्पलेस, वो कुछ नहीं कर सके और पुत्र को उचित शिक्षा से वंचित रखने के कारण। जो इतना शिक्षित आदमी है, जो इतना लिखता है, उन्होंने पुत्र को शिक्षा नहीं दी और इसलिए लोग उनकी उपेक्षा के पात्र बने। वो लोग उनकी उपेक्षा करते रहे, उनको क्रिटिसाइज करते रहे। सही है, हर एक की अपनी अपनी दो बाजुएं रहती है, दो साइड्स रहती है। उसमें से ये उनकी व्यक्तिगत जीवन जो है वो शायद से जैसा होना चाहिए वैसा नहीं हुआ। अपनी प्रतिकूल परिस्थितियों से उन्होंने कभी ऐसी हार नहीं मानी जिससे सही बनाने के लिए हम समझौता करते हैं। प्रति ये सब प्रतिकूल था, अनफेवरेबल, अनुकूल का विरुद्ध शब्द है प्रतिकूल। परिस्थिति कुछ उनके फेवर में नहीं थी, इसलिए उन्होंने कभी ऐसी हार नहीं मानी जिसे सही बनाने के लिए, बेरेबल, जो सह सके, हम समझौता करते हैं। कभी-कभी हम समझौता करते हैं परिस्थिति से, लेकिन उन्होंने नहीं किया। उनकी पुत्री गई, पत्नी गई, आ, बेटा नहीं सीख सका, वो उन्होंने कुछ ज़्यादा माना नहीं शायद। स्वभाव से उन्हें यह निश्चल वीरता मिली है, लेकिन ये सहन करना उसके लिए कितनी वीरता होना, कितनी ब्रेवरी होना, वो उनके पास थी। और जो अपने बचाव के प्रयत्न को भी कायरता की संज्ञा देती रही। लेकिन लोगों को लगा कि ये वीरता जो है ये कायरता है, कि ये आदमी जो है ये कायर है, उनकी राजनैतिक कुशलता नहीं, वह तो साहित्य की एकनिष्ठता का पर्याय है। उन्होंने कभी किसी से पॉलिटिक्स नहीं किया, राजनीति नहीं की कोई भी बात में, लेकिन लिखने के प्रति, साहित्य के प्रति वो एकनिष्ठ थे, लॉयल, कि मैं लिखता हूँ, मेरा धर्म लिखना है, तो वो लिखते रहे। छल के व्यूह में छिपकर लक्ष्य तक पहुँचने को साहित्य लक्ष्य की प्राप्ति नहीं मानता, जो अपने पथ की सभी प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष बाधाओं को चुनौती देता हुआ, सभी आघातों को हृदय पर झेलता हुआ लक्ष्य तक पहुंचता है। छल के व्यूह में छिपकर, कपट, छल, छल यानी कपट, कुछ कपट कर कर, अभी आजकल जैसे लोग पीएचडी करते हैं तो बहुत सारा मटेरियल जो है वो गूगल में से कॉपी पेस्ट करते हैं और डॉक्टर डॉक्टरेट मिलती है। ये हो गया छल से प्राप्ति। लेकिन उन्होंने बाधाएं, तब ऐसा कुछ नहीं था, कितने सारे संकट आते थे, तो उनको चुनौती देते हुए, देता हुआ सभी आघात, जो भी संकट है, जो भी पर्सनल लाइफ में है, जो भी सोशल लाइफ में है, लेकिन अपना जो लक्ष्य है वो लक्ष्य तक वो पहुंचते थे। उसी को युग सृष्टा साहित्यकार कह सकते हैं।
युग में कोई एक दो ही ऐसे होते हैं, ऐसे इनमें से निराला जी है। निराला जी ऐसे ही विद्रोही साहित्यकार हैं, जिन अनुभवों को के दंशन का विष साधारण मनुष्य की आत्मा को मूर्छित करके उसके सारे जीवन को विषाक्त बनाता है, उसी से उन्होंने सतत जागरूकता और मानवता का अमृत प्राप्त किया। आपने देखा कि उनका व्यक्तिगत जीवन मानो एक विष भरा था, लेकिन उन्होंने उसमें से अमृत निकाला। वो अमृत जो था वो किस बात का था? साहित्य का। उनके जीवन पर संघर्ष के जो आघात है वे उनकी हार के नहीं, शक्ति के प्रमाण पत्र है। पत्नी नहीं रही, पुत्री नहीं रही, बच्चा नहीं सीख सका, ये उनकी हार नहीं है, ये शक्ति है। ये पार करके भी वो साहित्य के साथ लेकिन एकनिष्ठ रहे। वो सही है गलत है ये एक अलग मुद्दा है। उनकी कठोर श्रम, गंभीर दर्शन और सजग कला की त्रिवेणी न क्या क्या है देखो, कठोर श्रम, गंभीर दर्शन, सीरियसनेस और सजग कला। और उनकी कला कौन सी थी? लिखने की, सजग जिसमें अवेयरनेस था। ये जो त्रिवेणी है न अछोर मरु में सूखती है। अछोर मरु, मरु यानी राजस्थान, मरुस्थल है, डेजर्ट, जहाँ पे बहुत सारी रेत वाली ज़मीन रहती है, वो मरु, अछोर, एजलेस, पूरब कौन सी, पश्चिम, पश्चिम कौन सी, एजलेस ऐसा जो है वो उनकी कला जो है वो ना सूखती है और ना अकुल समुद्र में अस्तित्व खोती है। अकुल यानी बहुत बड़ा, बहुत बड़े समुद्र में अस्तित्व भी खोती नहीं है और सूखती भी नहीं है। जीवन की दृष्टि से निराला जी किसी दुर्लभ सीप में ढले सुडोल मोती नहीं है। निराला जी जो है वो अरे वाह वाह, एक आधा सीप है और उसमें से मोती निकला और उससे हमने महार्घता का साथ देने के लिए, महार्घता बहुत वैल्यूएबल, महंगा, स्वर्ण और सौंदर्य प्रतिष्ठा के लिए अलंकार का रूप होना, ऐसे नहीं है वो। वो मोती के जैसे नहीं है, कोई गहना बनाया जाए ऐसे नहीं है। वे तो अनगढ़ पारस के भारी शिला भांति शिलाखंड है। पारस क्या है? जो लोहे को सोना बनाता है। और लोहा कौन? हम पाठक, हम पढ़ने वाले, हम लोहा। और पारस कौन हुए? निराला जी। वह जहाँ है वहाँ उसका स्पर्श सुलभ है। जहाँ पे लोहा है, लोहे को वो स्पर्श कर ले तो लोहा पूरा का पूरा लोहा ही क्या हो सकता है? सोना, सुवर्ण हो सकता है। यदि स्पर्श करने वाले में मानवता के लोह परमाणु हैं तो किसी और से भी स्पर्श करने पर वह स्वर्ण बन जाएगा। पारस की अमूल्यता दूसरों का मूल्य बढ़ाने में है। कितना सुंदर बताया है। मतलब निराला जी पारस के भांति थे जो दूसरों का मूल्य बढ़ाते थे, और मोती क्या होता है? खुद का मूल्य बढ़ाता है। मोती जैसे नहीं थे।
उसके मूल्य में न कोई कुछ जोड़ सकता है, न घट, घटा सकता है। पारस पारस है, कभी उसका सुवर्ण जो है उसका मूल्य आज कुछ अलग है, कल कुछ अलग रहेगा। हम दंभ और स्पर्धा, अज्ञान और भ्रांति की ऐसी कुहेलिका में चल रहे हैं जिसे स्वयं को पहचानना तक कठिन है। कुहेलिका यानी जब कोहरा, ठंड के दिनों में सामने का कुछ दिखता नहीं है, कोहरा छाया हुआ रहता है, कभी-कभी बारिश में भी रहता है। दंभ और स्पर्धा, दंभ यानी नाटक, नाटक का जो हम जीते हैं, हम है कुछ और दिखाते कुछ और है, हम दंभ करते हैं। स्पर्धा है बहुत ज़्यादा, कौन किससे आगे भाग रहा है, अज्ञान है ये, भ्रांति है, मिसकंसेप्शन है। ऐसी कुहेलिका, ऐसे कोहरे में चल रहे हैं कि हम खुद को ही नहीं दिखाई देते। सहयात्रियों को यथार्थता में जानने का प्रश्न ही नहीं उठता। अगर खुद को ही नहीं समझ रहे हैं तो कौन श्रेष्ठ है, कौन कनिष्ठ है, हमारे साथ चलने वाले को क्या समझ पाएंगे। पर आने वाले युग इस कलाकार की, इस कलाकार मतलब निराला जी की एकाकी यात्रा का मूल्य आंक सकेंगे, आंक सकेंगे, जान सकेंगे कि उन्होंने ये जो एकाकी यात्रा की है, ये जो जीवन का सफ़र किया है, ये समझ सकेंगे, जिसमें अपने पैरों की चाप तक आंधी में खो जाती है। कि ऐसा मूल्य है उनका कि जिसमें अपने पैरों की चाप, आहट, वो भी आंधी में खो जाती है, लेकिन ये नहीं खोएंगे। निराला जी के साहित्य की शास्त्रीय विवेचना तो आगामी युगों के लिए सुकर होंगी। जो उनका साहित्य पढ़ेंगे वो स्पष्टीकरण जो है वो, क्योंकि उनका जो लिख, लिखना है वो शायद समय से आगे का है, इसलिए जो आगे का आने वाला समय है उनके लिए इजी है, सुलभ है। पर उस विवेचना के लिए जीवन की जिस पृष्ठभूमि की आवश्यकता होती है उसे तो उनके समकालीन ही दे सकते हैं। पृष्ठभूमि बैकग्राउंड जो है वो दे सकते हैं उनके समकालीन, लेकिन दिया नहीं, ये अलग बात है। साहित्य के नवीन युग पथ पर निराला जी की अंक संस्कृति, संस्कृति यानी संसार, अंक संसार, ये जो शब्दों का संसार है गहरा और स्पष्ट, उज्जवल, ब्राइट और लक्ष्यनिष्ठ, जो अपने लक्ष्य की ओर ले जाने वाला है, ऐसा रहेगा। इस मार्ग के हर फूल पर उनके चरण का चिन्ह और हर शूल पर उनके रक्त का रंग है। वाह वाह। जो इस मार्ग से, निराला जी के मार्ग से चलना चाहेंगे तो फूल पर उनके चरण का चिन्ह, पैरों का चिन्ह है, और शूल, शूल यानी कांटा, कांटे पर रक्त का रंग है। उन्होंने कांटे भी देखे और फूल भी देखे हैं। उनके जैसा जिसको चलना है, those who want to following his footsteps, वो जो है वो समझ ले कि इस पथ पर फूल भी है और कांटे भी है। और इस प्रकार महादेवी जी वर्मा ने निराला जी के बारे में बहुत कुछ बताया है। ये एक ही हमारा थोड़ा डिफ़िकल्ट लेसन था बेटा, आगे के इजी है। किसी किसी को ये थोड़ा सा बोरिंग लग सकता है, बट कोई बात नहीं है। दो बार तीन बार पढ़ेंगे, मुझसे डिफ़िकल्टीज पूछेंगे तो आपको समझ में आ सकता है। ठीक है, फिर नेक्स्ट चैप्टर में मिलते हैं। तब तक के लिए stay tune, bye all of you.